इट ग्रेट कच्छा साथ के अंतरगत विग्जान विशे के अंतरगत पाठ शे भौतिक यहँम रासायनिक परिवर्तन तो इसको लिजिए कि निम्न को बहुतिक वहारासायनिक परिवर्तनों में बर्गी क्रत कीजिए तो इसमें जी मौम का पिघलना, भोजन का पाचन, कोईले का जलना, जल में सक्कर का गुलना, तो एक तरफ भोतिक परिवर्तन लिख लिजी, एक तरफ रासाइनिक परिवर्तन, तो भोतिक परिवर्तन में लिखना है मोम का पिघलना, और जल में सक्कर का गुलना, रासाइनिक परिवर्तन में अर्फात, sodium hydrogen carbonate इसको क्रिया कराएंगे तो अविक्रिया में बनने वाले उत्पाद का नाम लिखना है तो लिखिये जी सिरका यह इस्टिक अमलवत तथा खाने का सोडा अर्फात, sodium hydrogen carbonate की अविक्रिया के पश्चात, carbon dioxide और अन्य पदार्थ बनते हैं इसमें ज़्यादा तुम्हें नहीं लिखना है अन्य पतार्थ क्या है बस उसके बारे में लिख देना है कि अन्य पतार्थ है कुछ तो लकडी का काटना एक बहुतिक परिवर्तन है परन्तु लकडी का जलना एक रासायनिक परिवर्तन है इसके बारे में इसपष्ट करना है तो लकड़ी के काटने पर उसके बहुतिक गुड़ों में कोई परिवर्तन नहीं पड़ता, अर्थात कोई अंतर नहीं पड़ता है, इसलिए यह बहुतिक परिवर्तन है, परन्तु लकड़ी के जलने पर इसके बहुतिक गुड़ों पूरतन है, अर्थात पूरी तरह बदल हो जाता है तो कापर सलफेट के विलियन में लोहे की कील डालने पर आइरन सलफेट बनने के कारण विलियन का रंग हरा हो जाता है चलिए अगला प्रिशनली जी मैगनीशियम की फीते को जलाने पर उसे इसके रूप में स्वेट भस्म अर्थात पाउडर प्राप्त होती है यह किस प्रकार का परिवर्तन है परिवर्तन को यह समी करन दोरा समझाईए तो मेगनीशियम के फीते को जलाने पर उसे इसके रूप में स्वेत भस में अर्थात पाउडर प्राप्त होती है यह एक रास्याइनिक परिवर्तन है इसका सूत्र लिखना है MG-O, तो अगर इसको देखेंगे MG अर्थात मेंगनीशियम, O2 अर्थात आकसिजन और क्रिया के पस्चात MAGNESIUM bena बहुत इक और रास्याइनिक परिवर्तन में अंदर इस्प्ष्ट किजिये तो एक तरफ बहुतिक परिवर्तन लिख लिजे एक तरफ रासाइनिक परिवर्तन लिख लिजे और इनको लिखना सुरू करिए तो बहुतिक परिवर्तन में लिखना है कि पदार्थों के बहुतिक गुणों में कुछ परिवर्तन होते हैं इन की तरफ लिखना है रासाइनिक की तरफ की पदार्थों के गुण पूरी तरह से बदल जाते हैं इसमें लिखना है इसमें कोई ने पदार्थ नहीं बनते हैं इधर लिखना है इसमें ने पदार्थ बनते हैं बोतिक की तरफ लिखना है कि ये परिवर्तन उत्क्रमणी हो सकते हैं, इधर लिखना है कि ये परिवर्तन अनुत्क्रमणी होते हैं, अर्थात पुनेह वापस नहीं आ सकते हैं, रासायनिक परिवर्तन में उत्पाद बनने के अतरिक्त कौन-कौन सी घटनाएं हो सकती हैं, ल अगला प्रश्चन लिए कि जब कारवन डायाकसाइड को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है तो चूने का पानी दूधिया क्यों हो जाता है इस प्रकुरिया में बनने वाले उत्पादों के नाम लिखिए तो जब कार्बन डायक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है तो चूने का पानी केल्सियम कार्वोनेट बनने के कारण दूधिया हो जाता है इस अविक्रिया में केल्सियम कार्वोनेट अर्थाथ CACO3 तथा पानी अर्थाथ H2O बनता है अगला प्रिश्ण है कि कापर सलफेट के क्रिस्टल कैसे बनते हैं इसका वरणन कीजिए तो एक बीकर में एक कपजल लेकर उसमें कुछ बूंदें तनु सलफ्यूरिक अमलकी डाल कर गर्म करते हुए धीरे धीरे चलाते हुए कापर सलफेट का चूरुन मिलाते हैं यह तब तक करते हैं जिब तक और कापर सलफेट गोलना संभौर ना हो अब इस विल्यन को फिल्टर पेपर से छान कर बिना हिलाए उसे ठंडा होने देते हैं कुछ समय पस्चात विलियन में कापर सलफेट के क्रिस्टल प्राप्त हो जाते हैं इस प्रकार यह प्रिशने पूर्ण होता है अगला प्रिशना लीजिए कि लोहे में जंग लगने की प्रक्रिया को रासाइनिक समी करनद्वारा समझाईये अगई इसमें देख भी तान के कि लोहे में जंग लगने की क्रिया को निम्न रासाइनिक समी करनद्वारा विक्त किया जा सकता है एफ ए प्लस ओ, टू, प्लस, ह स्टू, औ फ्रीर का निसान लगाए F E 2 O 3 F E क्या होता है इदर लिखना है लोहा होता है O2 क्या होता है Y से निकली हुई आक्सिजन H2O क्या है पानी है और F E 2 O 3 क्या है इसी को जंग कहते हैं इसका राशाइनी के नाम है आइरन आक्साइड तो जी अगला प्रश्ण है कि लोहे को जंग से बचाने के लिए क्या-क्या उपाई करेंगे तो लोहे को नमी से तथा पानी से बचाओ करना चाहिए लोहे को जंग से बचने के लिए उस पर ग्रीश या पेंट कर देना चाहिए लोहे पर क्रोमियम अथ्वाजिस्ता या जिंक की परत चड़ाने का प्रक्रम यसदलेपन या गैलविनाईजेशन कहलाता है इससे लोहे पर जंग नहीं लगता है धन्यवाद